हेलो दोस्तों, सिकंदर का नाम आप सबने सुना होगा। इंग्लिश में alexander the great और हिंदी में सिकंदर महान, जिसके बारे में यह कहा जाता है कि उसने आधी दुनिया जीत ली थी। उस सिकंदर के बारे में एक छोटी कहानी आप सबसे शेयर करना चाहता हूँ। कहते हैं कि सिकंदर जब भारत लौटा तो उसने एक फ़कीर के बारे में बहुत सुना। तो एक बार उस फ़कीर से मिलने पहुंचा। फ़कीर उसको आता देखकर अपनी जगह पर आराम से बैठे रहे। सिकंदर को ये बात अपने अपमान की तरह लगी और उन्होंने कहा कि ए फ़कीर, क्या तुम मुझे जानते नहीं हो या फिर तुम्हारी मौत आ गई है? मैं हूं सिकंदर महान। ये बात सुनकर फ़कीर अपनी जगह पर बैठे बैठे मुस्कुराने लगे। सिकंदर को थोड़ा और गुस्सा आया। सिकंदर ने कहा कि क्या बात है, क्या तुम मुझे नहीं जानते? मैं हूं सिकंदर महान, जिसने आधी दुनिया जीत ली है। फ़कीर ने मुस्कुराते हुए कहा कि मुझे तो तुम इतने महान नहीं लगते और तुम एक आम व्यक्ति की तरह ही नजर आते हो। फिर भी अगर तुम्हें लगता है कि तुम इतने महान हो तो एक प्रश्न मैं तुमसे पूछना चाहता हूं। सिकंदर ने कहा, पूछो। उन्होंने कहा कि ये बताओ कि अगर कभी किसी समय तुम रेगिस्तान में एक ऐसी स्थिति में फंस जाओ जहां आसपास कोई पानी का स्रोत ना हो, कोई हरियाली ना हो, जहां दूर दूर तक तुम पानी ढूंढ सको, ऐसे में किसी व्यक्ति को एक लोटे पानी के बदले अपने राज्य में से तुम क्या दे सकते हो? सिकंदर ने कुछ सोचते हुए कहा कि मैं उसे अपना आधा राज्य दे दूंगा। फ़कीर मुस्कुराते हुए कहने लगा कि तुम्हारे इतने बड़े साम्राज्य में आधे साम्राज्य को तुम देने को तैयार हो गए, अगर फिर भी वो पानी देने को तैयार ना हुआ तो? तो सिकंदर ने कहा कि ऐसे तो मैं उसे अपना पूरा राज्य भी दे दूंगा। फ़कीर जोर जोर से हंसने लगा। फ़कीर ने कहा कि तुम्हारे इतने बड़े साम्राज्य जिसका तुम्हें घमंड है, उसकी कुल कीमत है एक लोटा पानी, और हो सकता है कि किसी स्थिति परिस्थिति में तुम्हारा ये पूरा साम्राज्य तुम्हें एक लोटा पानी भी ना दिला सके। ये बात सुनकर सिकंदर सोचने पर मजबूर हो गया। हमारा भी हाल कुछ ऐसा ही है। थोड़ा पद, थोड़ा पैसा, थोड़ा पार आ जाने से हमें घमंड हो जाता है। पर इस घमंड को हम कहाँ लेकर के जाएंगे? अगर आपके पास पार है, पैसा है, पद है, तो इसका बेहतरीन उपयोग है कि आप किसी दीन दुखियारे की मदद कीजिए, अपनी अपनी क्षमता के अनुसार कीजिए। हो सकता है कि शायद आप महान तो नहीं, पर इस दुनिया में कुछ लोग आपको एक बेहतर इंसान के रूप में याद करें, या हो सकता है कि एक महान इंसान के रूप में भी याद करें। महान आप तब नहीं होते हैं जब आप खुद को महान कहने लगे या एक बेहतर इंसान कहने लगे। आप महान तब बनते हैं जब लोग आपको महान या बेहतर इंसान कहने लगे।
और जहाँ तक रही सिकंदर की बात, तो ऐसा कहा जाता है कि सिकंदर ने अपने मरते समय एक शर्त रखी थी या एक बात कही थी कि उसके दोनों हाथ उसकी कब्र के बाहर रखे जाएं, ताकि दुनिया ये देख सके कि पूरी दुनिया को जीतने वाला सिकंदर महान भी इस दुनिया से खाली हाथ ही विदा हुआ था। Good day.